हेई, वाट्स अप गाईज, वेलकम तो माई यूटिब चनेल, आईटी क्रियेटोर्स तो आज इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा ऐसा एक एमेजिंग HP ब्रेंड का लैप्टोप जिसमें आपको मिलेगा स्क्रिन टाच डिस्प्ले प्लास फोल डेवल की बोर्ड एंड ये स्क्रिन टाच लैप्टोप आपको मिल जाता है 24,000 और 44,000 प्राइस रेंज में फोल्डेवल स्क्रिन टाच लैप्टोप जो लैप्टोप को मैं करीब 4-5 दिनों से यूज़ कर रहा हूँ आज इस वीडियो में इस लैप्टोप का फूल रिव्यू करके आपको बताऊंगा ये लैप्टोप आपके लिए कैसा हो सकता है ये लैप्टोप को आउन करके अनलोक करने के लिए पस्वर्ट इंटर करके अनलोक करना होता है अनलोक होने के साथ साथ इसमें Google Chrome ओपेन हो जाएगा बिकॉज ये लैप्टोप में यूस किया गिया है Google का Chrome OS जो Chrome OS मार्केट में एवेलेवल Windows और Macbook से ये लैप्टोप को बिलकूल अलग बनाता है बिकॉज ये Chrome OS के बजा से ये लैप्टोप एक दोलाग चली साजर का Macbook से भी पहले अन हो जाता है जिसका एक टेस्ट ये वीडियो का बीच में आपको दिखाऊंगा तो ये वीडियो को एंड तक जरूर देखिए नई तो ओटेस्ट अब मिस कर जाओगे तो अब ये लैप्टोप का ओपरेटिंग सिस्टेम एंड एक्स्टरनल फीचर्स को देखते है सबसे फहली चीज इसका 360 Foldable Display जो डिस्पले टोटल स्क्रीन टाच है ये डिस्पले स्क्रीन टाच डिस्पले होने के वज़ा से ये लैप्टोप का डिस्पले को फोल्ड करके एक 14 इंच का टैप के जैसा यूज़ कर सकते हो टैप से इयादा है दोस्तों ये लैप्टोप में यूज़ किया गया है Chrome Operating System जो Operating System एक Totally App Based Operating System होता है जिसमें आपको मिलेगा Google Play Store Feature, YouTube और भी बहुत सारा Apps and Games जिसको Play Store से डाउनलोड करके ये लैप्टोप में चला सकते हो जैसे की WhatsApp, Facebook, PUBG, Free Fire, Netflix, Hotstar, TikTok सभी Apps ये लैप्टोप में अडाम से चला पाएंगे तो ओ सभी Apps and Games को ये लैप्टोप में इंस्टल करके टेस्ट करने से पहले ये लैप्टोप का External Ports को दिखा देता हूँ जैसे की ये लैप्टोप का left side में दिया गया है Fast Charging and Quick Data Transfer करने के लिए USB-C Type Port, Music को Enjoy करने के लिए 3.5mm Audio Port एंड एक Micro HD Card Slot जिसको डाइरेक्टली लगा के एक्सेस कर पाएंगे एंड उसका side में ही आपको मिलेगा Power and Log Button और ये लैप्टोप का right side में दिया गया है और एक USB-C Type Port, एक USB-Port जिसके ठीक side में ही आपको मिलेगा External Volume Button और ये लैप्टोप का USB-C Type Charger के मदद से ये लैप्टोप को काफी Firstly Charging कर सकते हो First Charging से इयाद आया ये Chromebook एक 2,60,000 का MacBook से भी पहले on हो जाता है चलिए एक टेस्ट करके देख लेते हैं तो पहले मैंने MacBook का लीड को ओपन किया उसके बाद Chromebook का ये Chromebook में है i3 processor, 8GB RAM and Chrome OS और ये MacBook में है i9 processor, 16GB RAM and Mac OS फिर भी ये Chromebook सबसे पहले बूट हो गया बिकाज ये Chromebook में यूज किया किया है Google का Chrome Operating System जो operating system बागी operating system से light है और ये Chrome OS का user interface बहुत ही clean होता है जिसको देखने में पूरे Android जैसा ही लगता है इसलिए ये operating system and laptop इतना first कम करता है तो जैसे कि आपको पहले ही बताया था ये HP Chromebook में आपको मिलेगा Google Play Store का पूरा access जहां से आप आपका सभी favorite apps and games को ये laptop में install करके चला पाएंगे जो ये features एक Windows operating system में नहीं मिलेगा तो अभी ये screen touch laptop में पापची game test करके देखते है ये laptop में कैसा चलता है ये laptop screen touch होने के वज़ा से games को आप दो तरीके से खिल सकते है एक हे keyboard को use करके and second screen को touch करके आपका पूरा access मिल जाता है जैसे कि आपको Android mobile पे मिलता है और सबसे अच्छी बात ये laptop में PUBG इंस्टल करके खेलने के लिए कोई भी emulator का ज़रूरत नहीं पड़ेगा डारेक्ली PUBG mobile को ये laptop में इंस्टल करके आप खेल पाएंगे यानि किसे भी Android mobile गेम को ये laptop में असानी से खेलना possible है ये games के साथ साथ आपका फेवरेट apps को भी इसमें चला पाएंगे जैसे कि WhatsApp, Facebook, TikTok, Hotstar, Netflix, Amazon Prime ये सभी apps को अडाम से ये laptop में इसे कर पाएंगे तो अब ये laptop का pros and cons बता देता हूँ जिससे आपका requirement का हिसाब से ये laptop को खड़ितना असान होगा तो सबसे फहले इसका pros बताता हूँ इसमें आपको मिलेगा Chrome OS जो बाकी operating system से fast है इसमें आपको मिलेगा screen touch and foldable display जिसको fold करके tablet की तरह यूज़ कर पाएंगे इसमें आपको मिलेगा Google Play Store फीचर जिससे सारे Android अप्लिकसन इसमें चला पाएंगे इसमें जो इसमें डाउनलोट करके basic काम कर पाएंगे इसमें आपको मिलेगा Google Assistant फीचर तो दोस्तो ये था ये लैप्टप के बाड़े में 6 प्रोज अब ये लैप्टप का कौन्स बताता हूँ इसमें Chrome OS होने के वज़ा से Windows Operating System का किसी भी Software इसमें इंस्टल नहीं कर पाएंगे जैसे कि MacBook का किसी भी Software Windows Laptop में इंस्टल नहीं होता वैसे ही ये HP का Chromebook है जो ये One Cons के इलाभा मुझे ये Laptop में और कोई भी Cons देखने को नहीं मिला है ये Laptop Students and Family Use per Pass में 100% waste है अगर आप Professional काम करना चाते हो तो HP Brand का Screen Touch Foldable Windows Laptop भी Available है तो दोस्तो मेरा Recommend है कि अगर आप Student हो या कोई किसी Family Member को Gift करना चाता है तो इसको अब Purchase कर सकते हो Purchase Link वीडियो Description में मिल जाएगा तो दोस्तो ये Amazing वीडियो आपको useful लगा तो Facebook एंड WhatsApp में आपका Friends के साथ से एड़ जरूर करना एंड स्क्रीन के उपर मेरा Second YouTube चनल का Profile विक्चर को क्लिक करके सब्सक्राइब कर लिजिए जहाँ पर मैं Free Review Gadgets का Unboxing करता हूँ तो आज का ये वीडियो एई पर तक था एंड ये वीडियो को देखने के लिए दिल से थेंक्यू तो अभी के लिए टाटा टेक केर